नमस्कार बहुत बहुत स्वाकत है आपका मैं हूँ आपके साथ धुरुतू ग्यानवानी सबसे पहले बात मुराना की पठाका फाक्टरी में जोरदार धमाका हुआ एक महीला और एक बच्ची की मौक पर धमाके ऐसे से यहाँ पर जमीदोज हुई है फैक्टरी पठाका फैक जिसका कोई रिजिस्ट्रेशन नहीं था यहाँ पर धमाके की खबर है और एक महीला एक बच्ची की मौक की भी खबर है हाला कि कि इतने लंबे वक्ट से यह फैक्टरी संचालत हो रही थी और कौन-कौन इसमें शामिल है यह इन पर अभीजाश परताल चल रही है पूचता सब मौके पर है और पूरी गराई से चानबीन हो रही है एजडी आरफ की टीम भी है प्रतम दृष्टिया मुझे तो यहीं लगता है कि यह सिलिंडर विस्फोट का धमाका है देखिए मेरा यह मानना है पटागे तो दिपवली का समय अरगर में दुशार दस पड़े होंग और ऐसी जानकारी में लिए कि वहां खाना बना रही थी खाना बनाते समय विस्फोट हुआ है इसलिए प्रतम दृष्टिया में इतना कर सकता हूं कि सिलिंडर विस्फोट के कारण है यह और इधर फैक्टरी ब्लास्ट पर नेता प्रतिपक शुमंग सिंगार ने सरकार पर लाइसेंस देते फैसे लेके इस पर सरकार को तदकाल कारवाई करना चाहिए और जिन पर नुक्सान हुआ तदकाल सरकार को माम हुआ जाते ना चीए यह तस्वीर है आपके सामड़े पटाका फाक्टरी में किस तरद से धमाका हुआ है जोड़दर धमाका होने के आपर खबर है दो जनों के मौत के भी खबर है और यह भी कहा जा रहा है कि बिना रजिस्ट्रेशन के यह जो पटाका फाक्टरी है वो संचालत हो रही थी और भी कई पहलू है जिन पर जांच परताल अभी चल रही है मौके पर आला अधिकारी मौजूद है अप्रशासन के लोग मौजूद है और जांच परताल पूरी मामले में कर रहे हैं साती साथ आपके विवताएं कि दो जनों के मौत की खबर है इसमें एक बच्च्री भी पटागा वैक्ट्री कितने लंबे वक्त से संचालत हो रही थी ये भी जांच का विशह है बिना रजिस्ट्रेशन के कैसे आखिर ये चल रही थी किसके संड्रक्षन से ये चल रही थी ये भी जांच का विशह है इस पर जांच परताल अभी जारी है गुपाल की तस्वीरे यहां पर धमाका ओओ और हम वर्हानपर का जिक्र करेंगे हत्यारएपती को उम्रक्यत की सजा हुई है जला होट ने यह उम्रक्यत की सजा सुनाई 5000 का जुर्माना भी लगाया बतादे दस्वईनेबाद कोटने सजा सुनाई 22 जनवरी को चरत्र शंका भें अब्या पूई अब ही इस पर लगा गया है जलाकोट ने उम्रकेट की सजा सुनाई है तुछरे तो शंका में पती ने पत्नी की हत्या कर दीती और दस महीने के बाद कोट ने ये फैसला सुनाया है सजा सुनाई है नितन गटकरी का डीपियार को लेकर तंज सामनी आया कमपनियों पर नितन गटकरी ने तंज कसा सलक के बीच में कुछ भी आये बना देते हैं प्लान बाद में बीच में आने वाले मंदर मजद को हटानी के लिए खर्च करते हैं करोडों इंजीनियर्स ग्राउंट पर जाकर नहीं बनाते प्लान ऐसा प्लान बनाने वालों को देना चाहिए अवार्ट डीपियार वाले तो इतने महाल लोग है कि एक एक जनको पदमश्री और पदमवी बुश नहीं देना से पहने कितने गंदे काम हो सकते हैं कितने इंजीनिंग पॉइंट ओफ यू कोई घर में बढ़के गूगल पे प्लान करते हैं अगर उनमें से कुछ होगे तो उनकी क्षमा मानते हैं मैं पैसा दो पैसे ज्यादा लो काम पर्फेक्ट करो ना और हम सब जो हमारा चलता है मिनिस्टी का जंजग अनुराग जी और हमको यह यह नया योटी दो एक्स्टेंशन आफ वर्ग दो एडिशनल स्कोप आफ वर्क करो पूरा डिपीर गलत अलाइनमेंट गलत और हम यही और मुखी मंतरी रॉक्टर मोहन यादव और केंद्रिय सलक परिवहन मंतरी नितन गटकरी ने आज राजधानी भूपाल में दो दफसीय सेमिनार का शुभारम किया जिसका उदेश सलक और पुल नर्माड में नविंतम तकनीकों और सामागरियों पर विचार विमर्श करना हैं सेमिनार का आयोजन लोक निर्माड विभाग की तरफ से किया जा रहा है सेमिनार के पहले दिन प्रधान वंतरी ग्राम सलक योजना में नई तकनीकों के क्रियानवेन और रिपुल नर्माड में नई मशीनरी के उप्योग और सलक निर्माड में सीमान सामागरियों के योजुनाओं की मॉनिटरिंग पर भी जोड दिया कया है। लेकिन रोकने के लिए मुख्यधारा के बजाए चट्टानों का उप्योग किया गया है। कि रोड कंस्ट्रक्शन और ब्रीज कंस्ट्रक्शन में जो क्वालिटी है। और जो नई नई टेकनोलोजी है और उसके बारे में एक्जिगुशन करते समय है। अपने विचार मंथन से क्या सुधार करना चाहिए, कौनसी नई टेकनिक अपनानी चाहिए। इसके लिए आयरसी ने जो इनिशिटिव लिया है और आप सब लोग इसमें शरीक हुए है। ये निश्चित रुप से बहुत बहुत आनंद और अभिनंदन का विशे है। मैं आयरसी को और मद्यपदेश पीडेवलोडी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ। मुरेनावे बीजेपी सदस्यता अभियान को लेकर कॉंग्रस ने गंभीर आरोप लगाए हैं। कॉंग्रस का कहनाए कि बीजेपी के सदस्यता अभियानवे कॉंग्रस्यों को सदस्य बनाया गया। कॉंग्रस के प्रदेश महामंत्री जसवीर गुर्जर को बीजेपी में अपना सदस्य बनाया। मुबाइल पर OTP आने के बाद इस बात का खुलासा हुआ। कॉंग्रसी कारे करताओं ने बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष के खिलाफ को द्वाली धाने में शिकायत दी है साती प्रदेश अध्यक्ष के खिलाफ दोखादड़ी का मामला दर्ज करनी की मांग भी कर रहे हैं। शाजापूर का जिक्र करेंगे बीजेपी सांसद उमेश नात महराज का बड़ा बयान सामनी आया है। और मुरेना में खाद लेने गए किसानों के साथ मारपीट हुई है। मारपीट हुई। मौके पर मौझूद पूलिस ने बीजबचा भी किया कोतवाली थाना चेत्र का ये मामला बताया जा रहा है। ये तस्वीरें आपके सामने खाद के लिए जंग की तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं किस तरह से मारपीट एक दूसरे के साथ यहां पर की जा रही है। थाद लेने के सांग गये थे, लाइम लगे थे, बीच में कुछ गुण्डे बदमाश भुज गये और उसके बाद जब धरोज किया गया तो ये मारपीट पर उतारूँ हो गया। सिंग्रॉली में उमेश्र साहू नाम के यूबक पर तेजधार हथियार से हमला किया गया तो वही हमले का आरोप रेंजर बरगवा समेच चार वन कर्मियों पर लगा। यूबक को जैनी से उठाकर और मापीट कर पुरानी देश सर ले जाकर पिखने का आरोप भी है। तो वहीं यूबक की हालत गंभीर हैं तो लस्पूरे मामले की जांच परताल करेंगे। और राजधानी भूपाल में कॉंग्रस से बेटी बचाओ अभियान के तहट उप्वास किया है। अकर्माय हो गई है और प्रदेश में रोज बलातकार हो रहे हैं। और आता है कि नवजाद बेटी के साथ बलातकार हुआ। अगरा बॉंबे रोट पर रापी लगाकर रूट को अंजाम देते थे और वदमाश सड़क पर कील गिराकर गारियों के टायर को पंशर कर देते थे। सवार महिलाओं से सोने के आभूश्रन लेकर फरार होते थे। बढ़गुंदा पुल्स ने आसपास के गावों से सच अभियान चुलाकर आरूपियों को गिरफतार किया। साथिय भूश्रन सब आरूपियों से पूच्टाज भी कर रही है। जो ग्राम जमुनिया बढ़गुंदा थाना चेत्रों पड़ता है। उसके आसपास के ही पांच लोगों के बाए में सूचना मिली कि इनके द्वारा ये पारदात की गई है। उसमें शामिल रहें। उसमर से एक जो मुखा परादी है ताना इसके पूर में भी धार और इंदौर में 11 अपराद हैं। और वाकी अना आरूपी हैं। उनके भी साथ या दो या दो से अधिक अपराद पाहे रहें। और गटनी में नाबालिक से बरबरता करने वाले आरूपी को पूलस ने गरफतार किया। बता दे आरूपी ने बारा वडशी बच्चे को शराप के साथ जबरंड डीजल पिलाया था। गटना के बाद नाबालिक की अचानक तवियत खराब हुई थी और इलाज के लिए अस्पिताल बें भटी गराया था। बताया जारा है कि बच्चे की हालत गंभीर है अभी बी इलाज उसका चल रहा है। गटना करम से जो है एक बच्चा जो है सास की इसकताल जलाकटनी भरती है जिसके सूचना पर तद्काल जो है वहां पहुचा गया और उसी गाह का पहरुगा का जो है राम सजीवन और बंदिया पटेल है जिसने इस प्रकार का करत्ट किया था इसरापके साथ जो है डीजल म और अनुपुर में दर्दनाक हाथा हुआ है कोईला खदान में ब्लास्टिंग से यूवक की मौत की खबर है कोईला खदान में काम करता था यूवक घाटी कोल माइस की अगरता है हादसे के विरोध में परिजनों का प्रदर्शन भी देखने को मिला लुख लिए खड़वा के सुखता बैराच के पास तीन लोग दूबे हैं युवक की मौत हुई है दो लोगों को बचाय गया है जस्वारी बेडियाव से सुखता बैराज में हद्सा हुआ रामनगर पुलिस कुटवाली थाना मौके पर पहुंची और ग्वालियर का जिक्र करेंगे महीला और तीन बच्चों के लापता होने का ये मामला है भीतरवार में बच्चे की लाश मिली है लापता बच्चे की लाश होने की संभाब नाएफूलिस के आला अधिकारी मौके पर पहुंच चुके हैं 15 अक्टूबर को लापता होई थी महीला पती के साथ जगड़े के बाद बच्चों के साथ ही लापता हो गई खबर इन दोर से है जहां पर एतिहासिक रेसिडेंसी कोठी का नाम बदला गया है अब रेसिडेंसी कोठी चत्रपती श्रिवारजी कोठी के नाम से जानी जाएगे मेयर इन काउंसल के वैठक में यहें फैसला लिया गया दोसो चार साल पहले रेसिडेंसी कोठी का निर्माल हुआ था यहाँ पर 1857 की क्रांती के दौरान बगावत खुई थी तो वहीं रेसिडेंसी कोठी का नाम बदलने पर सियासत अब तेज हो चुकी है कॉंग्रस ने रेसिडेंसी कोठी का नाम अहिल्या भाई हुलकर के नाम पर रखनी की मांग की है तो वहीं कॉंग्रस ने आरूप लगाया कि महाराश्ट चनाव में वोट बैंक के लिए चैतरपती शिवाजी के नाम पर रेसिडेंसी कोठी का नाम रखा गया है बोपाल में खेल मंतरी विश्वा सारंग ने बीजपी के सक्रिय सदस्यता का रिन्यूवल कराया है और इसी दोरान बीजपी के खाई नेटा मौजूद रहे इस मौके पर मंतरी विश्वा सारंग ने कॉंग्रस पर निस्ञाना भी साधा सारंग ने कॉंग्रस पर हर बात पर सियासत करने के आरूप लगाया साथी कॉंग्रस से 15 महीने की कमलनाथ सरकार को लेकर सवाल किया और ये कॉंग्रस पर प्रदेश की जरता को घुमरा करने का आरोप भी लगाया तो वहीं विश्वास सारंग ने कहा कि सरकार प्रदेश में खाट इल्लत को कम करने में जोती हुई तो विश्वास सारंग कई तरह के आरोप लगाते हुए जो है नजराए कॉंग्रस पर साथीसा जवाब मांगा है पंद्रह मेने की सरकार में आखिर कॉंग्रेस ने क्या किया था कमलनाप ने क्या किया था तो यह मौका था सदस्ता का रिन्यूवल का और इसी दौरान विश्वास सारंग के दौरा कई सारी बातें कॉंग्रेस के लिए कि हर राजनीति के दल को अपना विरोध व्यक्ति करने का अधिकार है परंतु हर मुद्धे पर राजनीति करना ये स्वच्छ लोक तंत्र की परंपरा नहीं है कमलनाजी बैठे बहुत अच्छी बात है दिग्विया सिंग जी बैठे प्रदेश अध्धेश कॉंग्रेस के बैठ कि पंदरा महीने कमलनाजी की सरकार मध्य पर देश में थी तो जो बच्चियों के साथ दुश्क्रम होते थे उसमें उन्होंने क्या किया इन दोर के बढगोंदा इलाके में लूट के पांच आरोपी को पुलस ने गिरफतार किया है दरसल ये सभी आरोपी नैशनल हाईवे आगर बॉम्बे रोट पर रापी लगाकर लूट को अंजाम देते थे बढगोंदा पुलस ने आसपास के गामों में सर्च अभियान चलाया और इनको गिरफतार किया उसमें जो ग्राम जमूनिया बढगोंदा थाना शेक्रम पड़ता है उसके आसपास के ही पांच लोगों के बारे में सूचना मिली कि इनके दोरा ये पारदा की गई है और उसमें शामिल रहें उसमर से एक जो मुखा परादी है ताना इसको इसके पूर में भी धार और इंदौर में लगवाग ग्यारा पराद है और वाकी अनारोपी है उनके भी साथ या दो या दो से अधिक अपराद पाए रहें ऐसे पांच लोगों को इंदौर गर्मेंट माफ कीजएगा रूस में सड़क हाथ से में मौत हो गई है परिजन ने सरकार से स्रश्टी का शव वापस लानी के गुहार लगाई थी जिसके बाद केंद्र और प्रदेश की सरकार की मदद से चात्रा स्रश्टी का शव विशेश बाहन से आज सकतना पहुंचा इसके बाद आज बनांग को एर अम्बूलेंस से शव विशेश बाहन जाएगा जहां पर स्रश्टी का अंकर शंस्काल किया जाएगा और यहां से उनके बादी को मज़ए के लिए रवाना किया गया और आई अब दिखेंगे टॉप 20